नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का अमारे चैनल भक्ति ग्यान में, दोस्तों आज मैं आपको हर्याली तेज की ब्रत कथा सुना रहा हूँ भागवान सिव ने कहा है गोरा, पिछले जनम में तुमने मुझे पाने के लिए बहुँ छोटी उम्र में कठोर तप और घोर तपश्या की थी तुमने ना तो कुछ खाया और ना ही पिया, बस हवा और सूखे पत्ते चवाई जला देने वाली गर्मी होया, जमा देने वाली ठंड, तुम नहीं हटी, डटी रही, बारिज में भी तुमने जल नहीं पिया तो मैं इस हाल में देखकर तुमारे पिता दुखी थी, उनको दुखी देखकर नारद मुनी आये और कहा कि मैं भगवान विश्नू के भीजने पर यहां आया हूँ, वह आपकी कन्या से विभाव करना चाते हैं, इस बारे में मैं आपकी राय जानना चाता हूँ नारद जी की बात सुनकर आपके पिता बोले, अगर भगवान विश्नू यह चाते हैं, तो उन्हें कोई आपत्ती नहीं है, परंतु जब तुमें इस बिवा के वारे में पता चला, तो तुम दुखी हो गई, तुमारी एक सहिली ने तुमारे दुख का कारण पूचा, तो मेरे पास प्राण त्याग देने के अलाबा कोई और उपाय नहीं बचा, तुमारी सकी बहुती समझदार थी, उसने कहा प्राण छोडने का यहां कारण ही क्या है, संकट के समय धहरे से काम लेना चाहिए, भारतिय नारी के जीवन की सार्थक्ता इसी में है, कि जिसे मन से प पिता तुम्हें खोज भी नहीं पाएंगे, मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस वर अवसी तुमारी साहता करेंगे, तुमने ऐसा ही किया, तुमारे पिता तुम्हें घर में ना पाकर बड़े चिंतेतों और दुखी हुए, इधर तुमारी खोज होती रही, उधर तुम अपनी सहली के साथ नदी के टटपर एक गुफा में मेरी अराधना में लीन रहने लगी, तुमने रेट के सिबलिंग का निर्मान किया, तुमारी इस कठोड तपश्या के प्रवाव से मेरा आसन हिल उठा, और मैं सीगरी तुमारे पास पहुचा, और तुमसे बर मागने को कहा, तब अपनी तपश्या के, फाले भूत, मुझे अपने समक्ष पाकर तुमने कहा, मैं आपको सच्चे मन से पती के रूप में बरण कर चुकी हूँ, यदि आप सच्मुच मेरी तपश्या से पिरसन होकर यहां पता रहें, तो मुझे अपनी अर्धावनी के रूप में स महादिब से मेरा विवा करेंगे, तुमारे पिता मान गए और उन्होंने हमारा विवा करवाया, इस ब्रत का महत तो यह है, कि मैं इस ब्रत को पूण, निष्टा से करने वाली पिरते के स्त्री को मनवांचित फल देता हूँ, इस पूणे पिरकण में, तुमारी सकी ने सुख पूरवर, पती रमर करके सिव लोग को जाती हैं, सो भागवते इस्त्रियां अपने स्वाव को अखंड बनाए रखने और अब विवायत यूतियां मन मताविक बर पाने के लिए हरताल का तीज का ब्रत करती हैं, इस दिन ब्रत करने वाली इस्त्रियां सुलुद से प समन चड़ा जाता है, रात में भजन किर्तन करती हुए जागरन कर तीन बार आरती की जाती हैं, और से पारवती विवा की कथा सुनी जाती हैं, इस ब्रत के ब्रती को सेन का निसेद हैं, इसके लिए उसे रात त्री में भजन किर्तन के साथ राती जागरन करना पड़ता है, प्रात्यकाल इसनार करने के पच्छा स्रत्दा एवं भक्ती पूर्वक किसी सुपात्र स्वागन मैला को सिंगार सामिकरी वस्त रखाद सामिकरी फल मिश्टांद एवं ये था सक्ति आवुसराण दान करना चाहिए रेत के सिवलें बनाए ही तो उनका जलासे में विसजन किया जाता है और खीर खाकर ब्रत को संपन किया जाता है बुलो भगान सिवसंकर की जैए